So hello and welcome guys, आज हम फिर से खेलने जा रहे हैं G T A San Andreas। तो आज का जो मिशन है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है because ये होने वाला है Mad Dog के बारे में। Mad Dog को गुड डॉग हम पहले भी बहुत बार बना चुके हैं, बट आज हम उसे Mad Dog से गुड डॉग नहीं बनाएंगे। आज हम उसे इस नक्शे पे से, मीन्स इस गेम के नक्शे पे से हटा देंगे। इसके बाद उसका कोई मिशन नहीं होने वाला है because वो आज ख़त्म हो जाएगा।
Jeffrey.
अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। इसके दो रीज़न हैं, एक, एक तो मेरे सब्सक्राइबर कम है, थोड़े बढ़ा दो, मोटिवेशन चाहिए। सेकंड, ऐसी और भी वीडियोस हम हर दूसरे दिन लेकर आते रहते हैं और शॉर्ट्स भी बीच-बीच में पोस्ट करते रहते हैं। आपको एंटरटेनमेंट की गारंटी फुल मिलेगी। सो, अगर आपको कोई सजेशन हो प्लीज़ कमेंट सेक्शन को यूज़ करना और जो भी आप सजेशन दोगे ना उसको यूज़ ज़रूर करते हैं हम लोग। वीडियो को करते हैं लाइक। अब बढ़ते हैं आगे। तो ओजी लोग जैसे ही मिला ये विचित्र प्राणी फिर से भटकने लगा है और लाइक पता नहीं क्या उल्टी सीधी बातें बोलने लगा। उसी में उसने मुझे बताया कि भाई Mad Dog का जो मैनेजर है ना, आज वो उसको पिकअप करने वाला है। और Mad Dog का मैनेजर भी नॉर्मल बंदा नहीं है, उसके पास पूरी गन वन होती है। तो उससे जब मिलने जाओगे ना या उसकी गाड़ी छीनने जाओगे तो बिल्कुल सोच समझ के जाना। तो Mad Dog का जो मैनेजर है वो आज उसको पिक करने वाला है उसके कॉन्सर्ट से। वो एक बहुत ही बड़ा सिंगर भी है Mad Dog जो है, और गैंगस्टर भी है। तो जब उसको वो पिकअप करने जा रहा है ना, उसकी जगह तुम्हें लेनी पड़ेगी, उसकी गाड़ी तुम्हें चाहिए और गाड़ी लेकर तुम्हें पहुंचना है Mad Dog के कॉन्सर्ट पे और उसको पिक करना है। तो भाई यहाँ तक की बात तो मुझे समझ में आ गई है कि मुझे पहले जाके मैनेजर को पकड़ना है, मैनेजर से गाड़ी छीननी है और फिर जाना है मुझे Mad Dog के पास उसको पिकअप करने के लिए। तो इतनी बात समझ में आने के बाद मैं चला गया हूँ सीधा Mad Dog के मैनेजर को ढूंढने के लिए। और आज मुझे नहीं लगता कि Mad Dog को कोई मुझसे बचा पाएगा, पर कभी-कभी ऐसा होता है कि एक मिशन में दो अटैम्प्ट हम ले लेते हैं, बस वो नहीं करना है मुझे। फ़िलहाल मैं अपनी साइकिल में पेट्रोल डालकर, मतलब पैरों का पेट्रोल डालकर भाग, भाग रहा हूँ मैनेजर की तरफ। और मैनेजर की लोकेशन ज़्यादा दूर नहीं, बस थोड़ा सा आगे दिखा रही है हमसे। मैं पहले कोशिश करूँगा कि मैनेजर को मार दूँ, अगर मैं उसकी गाड़ी ब्लास्ट भी कर दूँ तो शायद ये मिशन कंप्लीट हो सकता है। तो let's try.
Ah, Lo, what's up now, man?
बस हमारे राइट Side में ही उसकी लोकेशन दिखा रही है और बहुत ज़्यादा दूर वो नहीं होने वाला है अब।
Good looking. I'ma see if I can catch up with
ओजी लॉक का फ़ोन भी आया था मुझे, उसने पूछा, पूरा एक्सप्लेन कर दिया कि भाई वो ऐसे ऐसे यहाँ यहाँ पे मिलेगा और प्लीज़ उसकी गाड़ी ले लेना, उसके बाद ही मिशन कंप्लीट हो पाएगा। तो मैं, ये रहा वो मैनेजर, इसकी गाड़ी लें या इसको ब्लास्ट कर दें, क्या करें अब इसका। सो भाई गेट इन the car का ऑप्शन है, बट मेरा मन कर रहा है गोले चलाओ। भाई पुलिस वाले ने कर दिया है मुझे busted.
you, asshole.
Mission हो गया है यहीं पर एंड। दोबारा करेंगे स्टार्ट उसी पॉइंट से जहां ओजी लॉक के रेस्टोरेंट के बाहर से हम लोग निकले थे।
तो भाई मैं पूरी तरह से दोबारा हो गया हूँ फ्रस्ट्रेट because ये हमारा है सेकंड अटैम्प्ट। अब कोई भी गाड़ी लेकर मुझे वापस जाना है मैनेजर के पास और उस मैनेजर से उसकी गाड़ी लेनी है। पर भाई अभी तक तो मैंने मैनेजर्स की, मैं लाइक मैनेजर के साथ मेरी हाथापाई हुई भी नहीं ना उसने गोलियां चलाई, इतने में हमारा सेकंड अटैम्प्ट हो गया। अगर उसके साथ हुई हाथापाई और गाड़ी ब्लास्ट हो गई गलती तो फिर से सेकंड अटैम्प्ट हो जाएगा यार, सेकंड नहीं सॉरी थर्ड अटैम्प्ट हो जाएगा इस बार। तो भाई ऐसा कुछ ना करते हुए हमें करना है सिंपल सा अटैक, और इस अटैक के बाद मुझे लगता है कि मैड डॉग का गुड डॉग बनाने की दोबारा ज़रूरत पड़ेगी नहीं।
I don't stand for the bad talk with my staff.
तो भाई फ़िलहाल मैं अब काफ़ी दूर तक जॉगिंग करते हुए आ गया हूँ, फैट भी हो गया है थोड़ा सा कम। पीछे की गाड़ी मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है, ये गाड़ी लेके हम लोग निकल सकते हैं। एक ब्लैक सूट पे बिजनेसमैन बैठा तो हुआ था, पर बिजनेसमैन की ऐसी की तैसी हम तो गाड़ी लेके जाएंगे उसकी। अब भाई बीच में हमें बच के चलना पड़ेगा, पुलिस वाले से अगर हुई टक्कर जैसे कि इस गाड़ी से हुई थी तो पुलिस पड़ जाती पीछे और हमारा पूरा का पूरा मिशन जो है वो लाइक बिना बात में हैम्पर होता। पहले हमें पुलिस से बचना पड़ता, फिर हम मिशन करने जाते हैं ऑल। ये बड़ा बेकार सा लगता है मुझे। तो भाई अब हम जा रहे हैं मैप में बिल्कुल सही लोकेशन पर, और अब मुझे मिलने वाला है उसका मैनेजर। फ़ोन रिंग हो गया है, ओजी रॉक का फ़ोन है, वो फिर से मुझे एक्सप्लेन कर रहा है कि भाई इस बार कोई गड़बड़ी नहीं चाहिए, इस बार मैनेजर को पकड़ो, उसकी गाड़ी लो और ख़त्म करो सीन। I think यही है वो लोकेशन, और ये रहा मैनेजर। भाई मैनेजर निकल गया, मुझे लगता है गोली चलानी पड़ेगी मुझे भी। और भाई उसकी गाड़ी में लग गई है आग, और अब हम उसका कुछ नहीं कर सकते। गाड़ी ब्लास्ट, मैनेजर डन, मतलब मैनेजर गॉन, और मिशन दोबारा से होगा start. I am so sorry guys, ये मेरा तीसरा अटैम्प्ट है और तीसरे अटैम्प्ट में मुझे ये चीज़ें क्लियर करनी है कुछ भी करके, और यहाँ से हम काट देंगे, बल्कि पूरा ही काटेंगे। जितना भी हमने सेकंड अटैम्प्ट और थर्ड अटैम्प्ट लिया है ना, वो पूरा का पूरा हमें काटना है। हम बीच बीच में से स्टार्ट करेंगे उसको। अभी हम फिर से जा रहे हैं उसी लोकेशन पर, और ये लोकेशन हम तय करने वाले हैं किसी भी रैंडम गाड़ी से जो हमें मिल जाए, बस पुलिस वाले के सामने नहीं छीनेंगे। पुलिस वाले के सामने गाड़ी छीनने का मतलब है कि आप एक एक्स्ट्रा मुसीबत मोल ले रहे हो अपने मिशन को कंप्लीट करने के लिए, जो कि किसी भी पॉइंट पे अच्छी नहीं है। तो भाई ये हमारा पहला पॉइंट है जब हमने उससे गाड़ी लेनी है। शायद गाड़ी लेते ही हमारा मिशन कंप्लीट हो जाएगा या उसके बाद भी कुछ करना है, I have no idea. फ़िलहाल मुझे टैक्सी मिली है, क्या मैं टैक्सी ले लूँ? बट पुलिस वाला पीछे ही खड़ा था, वो पीछे पड़ जाएगा बिना बात में। टैक्सी लूँ कि नहीं लूँ, लूँ कि नहीं लूँ, समझ नहीं आ रहा यार। पुलिस वाला बस जा ही रहा है, अगर वो थोड़ा सा और आगे चला जाए, पर नहीं टैक्सी नहीं, कोई और गाड़ी देखते हैं यार। ये फिर से टैक्सी आ गई, टैक्सी नहीं कोई और गाड़ी लेंगे।
यहाँ पर आए थे मुझे कोई भी रैंडम गाड़ी उठा लेनी चाहिए यहाँ से, लेकिन यहाँ पर भी कोई गाड़ी है नहीं। और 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 और, और ये फिर से पुलिस वाला, इस इस एरिया में पुलिस क्यों है यार इतनी? अगर इस एरिया में इतनी पुलिस नहीं होती तो शायद हम लोग कंप्लीट कर लेते इसको।
Get the ass on.
नहीं थिंक मैं यहाँ से कोई एक गाड़ी लेकर निकल सकता हूँ। कोई गाड़ी आए तब ना। यहाँ पर सारी बेसिक बेसिक गाड़ियाँ चल रही हैं, मुझे कोई ढंग की सी गाड़ी चाहिए जिससे कि बहुत आराम से वहाँ तक पहुँचा जा सके। और ये टैक्सी वाला इतनी पास से लेके गए ना कि बस बहुत गुस्सा आया इसमें मेरे को। तो भाई इस रैंडम सी गाड़ी लेकर मैं चला गया हूँ सीधा आगे। मैं पुलिस वालों की चिंता नहीं कर रहा हूँ इस बार। भाई इस बेसिक सी गाड़ी लेकर मैं जा रहा हूँ मैनेजर के पास, और मैनेजर जैसे ही मिलेगा, मैनेजर को मैनेज करना सिखाएंगे सबसे पहले तो ये चीज़ें मैनेज कैसे की जाती हैं। भाई ओजी लॉक का आ रहा है फ़ोन कि भाई ये है तेरा लास्ट अटैम्प्ट, इसके बाद तो मैं तेरे को गाइड भी नहीं करूँगा कि भाई कैसे करना है। तू सीधा जा मैनेजर से उसकी गाड़ी ले, मैनेजर को कुछ मत बोल, तो बस उसकी गाड़ी ले। उस बंदे के पास ना फ़ोन है ना कम्युनिकेशन डिवाइस है, वो कुछ नहीं बता पाएगा, उसके पास तू गाड़ी ले और भाग वहाँ से। तो भाई ये है उसकी गाड़ी, और गाड़ी हो गई है डैमेज। भाई बंदे ने सीधा उतर के बंदूक निकाल ली है यार, उसको कैसे पता कि हम कुछ करने आए हैं। भाई तू गोलियां चलाता रहे, मैं निकल रहा हूँ यहाँ से, तू मार गोलियाँ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो अपनी स्थिति करा गोलियाँ चला के, मैं गाड़ी लेके निकल रहा हूँ। और भाई मुझे जाना है अभी रिपेयर पॉइंट पर, because repair point पर ये गाड़ी ठीक हो जाएगी, और ये गाड़ी ठीक होने के बाद ही हम इस मिशन को आगे लेके जा सकते हैं। आप लोगों को मैं बता दूं, Mad DOG जो है वो एक बहुत बड़ा सिंगर भी है और गैंगस्टर भी है। उसकी गाड़ी पर कोई खरोच हो ही नहीं सकती, मतलब ही नहीं बनता, राइट। तो अगर ये गाड़ी भी पूरी तरह से ठीक करा लूँ, इसके अंदर लाइक इंटीरियर मैंने ठीक कराया, कलर ठीक कराया, सब कुछ कराया इसका, अगर उसके बाद इस पर एक भी खरोच लगी तो मुझे दोबारा रिपेयर करना पड़ेगा उस जगह पर पहुंचने से पहले, वरना वो इस गाड़ी में बैठेगा ही नहीं। तो भाई गाड़ी हमें मिल चुकी है, उस पर कलर मुझे ये वाला पसंद है, मैंने ये वाला कलर करा लिया। नाइट्रो मैं ऐड कर लेता हूँ, क्या पता उस मिशन में कहीं काम आए, because मुझे लग नहीं रहा है कि मिशन कंप्लीट हुआ है। अगर गाड़ी लेते ही मिशन कंप्लीट हो जाता तो उसमें आ जाता, या तो कुछ लाइक रिवॉर्ड मिलता या रिस्पेक्ट इंक्रीज होती, कुछ नहीं हुआ है। मीन्स अभी लाइक जो इवेंट है ये पूरा ऑन है, एंड let's see इसके बाद होता क्या है। तो भाई मैंने इसमें सब कुछ ऐड करा लिया है, हाइड्रोलिक्स भी ऐड करा ली है, इसको लाइक ऑल एक लग्जरी लुक देने की कोशिश की है जिससे कि Mad DOG को लगे कि उसी की गाड़ी है प्रॉपर। और भाई बस नाइट्रो वगैरह सब कुछ ऐड कर लिया मैंने, बस इसमें कोई स्क्रैच ना लग जाए इसका ध्यान देना पड़ेगा। और भाई छोटे से खंबे से टकरा गई है, और भाई लाइक कांट do anything. ये इसको फिर से रिपेयर करना पड़ेगा। बहुत शांति से लेके जा रहा था मैं, फिर से टक्कर लग गई है। अब तो, तो बंदे मरने दे यार, और रिपेयर करो यार इसको दोबारा फटाफट, क्योंकि इतना टाइम है ना मेरे से वेस्ट हो नहीं रहा है। मेरे को बस ये गाड़ी लेकर जाना है और मैड डॉग का डॉग ही हटाना भाई इस शहर से। अब ऐसे डॉग चाहिए ही नहीं शहर में, पालतू कुत्ते चलेंगे, स्ट्रे डॉग्स हटाने हैं मुझे। तो भाई मैड डॉग को हटाने के लिए मैं गाड़ी लेकर बिल्कुल रेडी होकर निकल चुका हूँ। और इस बार मैं ध्यान रखूँगा किसी भी चीज़ से गाड़ी टच हो ही ना, क्योंकि अगर टच हो गई वापस इसी शॉप पे लाना पड़ेगा यार, बहुत हैक्टिक है। यही वाला रोड है, यहाँ से लेंगे राइट। बस किसी गाड़ी से न टकरा जाए, बड़ा गुस्सा आएगा इस बार। ओए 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 रुक जा रुक जा, नहीं तो धरती पे से उठा दूंगा तुझे। पर वैसे तो ग्रीन वाले ही बंदे थे तो घूम ही थे अपने, कोई दिक्कत थी नहीं उनसे, बट मिशन दोबारा नहीं करना है मेरे को यार। तीसरा अटैम्प्ट वैसे ही है। मुझे इन दो काली गाड़ियों के बीच में इसको पार्क करना बिल्कुल वैसे ही जैसे वो गाड़ियां हैं उसी फेसिंग में। तो मैं दूसरी साइड हूँ, रॉन्ग साइड मुझे चेंज करना पड़ेगा पूरा लोकेशन। और पूरा लोकेशन चेंज करने के बाद मैं करूँगा थोड़ा सा एडजस्टमेंट, because जब तक ये पूरी पार्किंग में ठीक से खड़ी नहीं होगी ये कुछ होगा नहीं। मैंने ज़्यादा मोड़ दी, काली गाड़ी से टक्कर हो जाएगी और वो हो जाएगी डैमेज, मैं कुछ करना पड़ेगा। तभी मुझे याद आया कि इसमें ड्रिफ्ट का ऑप्शन भी होता है जो खड़े खड़े ड्रिफ्ट मार देती है। इस लोकेशन पर लाकर मैं मार देता हूँ ड्रिफ्ट और ये हो जाएगी लाइक साइड में खड़ी, इस साइड नहीं इस साइड। तो भाई जैसे मैंने ड्रिफ्ट मारी वो बिल्कुल परफेक्ट लोकेशन पे खड़ी हो गई है। बाकी दोनों सिक्योरिटी वाली गाड़ियां हैं, उनमें सिक्योरिटी तो आके बैठ गई है, और जो मेरी गाड़ी है मैनेजर की गाड़ी, इसमें मैड डॉग जाने वाला था। तो भाई गाड़ी हमने कब्जा ली है, अब वो बैठेगा कौन सी गाड़ी में, हमारी गाड़ी में।
Congratulations on your award. You must be thrilled.
तो भाई अब जैसे ही उसका इंटरव्यू ख़त्म होता है, लाइक मीडिया वालों के सामने उसकी वो फ़ोटो वोटो खींच रही है, बस वो वेट कर रहा है कि उसकी गाड़ी आ जाए, वो बैठ कर निकले अपने बंगलों के लिए। पर उसको ये नहीं पता कि उसका आज बंगलो नहीं है, आज जंगलों बनेगा। आज मैं उसे पिक करने वाला हूँ और पिक करने के बाद उसको नियरेस्ट जहाँ पर ले जाकर मार सकता हूँ वहाँ पर ले जाकर मार दूंगा। और बहुत ज़्यादा दूर नहीं, बस यही है वो लोकेशन जहाँ पर हम ऑलमोस्ट पहुँचने वाले हैं। पुलिस वाला यहाँ पर रोड के बीच में खड़ा हुआ है, लाइक रोड रोक के कि भाई इसके आगे एंट्री अलाउड नहीं है, यहाँ पर कॉन्सर्ट चल रहा है नॉल, पर हमें अलाउड है because हमारी ही कार है। तो भाई ये पूरी सिक्योरिटी के साथ इतने बंदे हैं और वो अपनी बंदी के साथ आ रहा है। लग तो डॉग ही रहा है क्योंकि मैड डॉग है, बंदी ठीक ठाक है।
पर बंडी भी चीखेगी जब लाइक मैं मारने के लिए लेके जाऊँगा इन दोनों को। तो mad dog का बनाना है मैंने गुड Dog, और मैंने उसको clear clear बता दिया कि भाई देख ये है तेरा last day, जितनी तूने Fame बटोरनी थी बटोर ली, अब इसके बाद तू बचने वाला है नहीं।
Hey, man, take me back to the mansion. Today, asshole. Today, we taking the scenic route. Be at the bottom of the ocean.
तो भाई सिक्योरिटी ने जैसे ही लेफ़्ट लिया है, मैंने निकाल दी है गाड़ी आगे से, बैरिकेटिंग वगैरह तोड़ के मैं बिल्कुल यहाँ से लेकर जा रहा हूँ इनको। भाई गाड़ी कोशिश कर रही है सिक्योरिटी वाली कि वो उनको बचा ले, बट अब नहीं बचने वाले भाई, कि अब अगर गाड़ी डैमेज हुई तो कुछ नहीं हो पाएगा।
Who the fuck are you? Where's my usual driver? Unlock this fucking door.
गाड़ी डैमेज होने के बाद भी मैं खींच के ले जाऊंगा, और अगर गाड़ी फटी तो भी वो मरना ही है।
I can't fucking swim, you fucking psycho. Ah, so I've heard. What you want, fool?
तो एट एनी कॉस्ट उनको तो मरना ही है।
Loads of fine bitches. Take
मैं ज़्यादा एक बार दोबारा रिस्पॉन हो जाऊंगा, पर उनको तो मरना ही है।
record contract? Any fool a superstar.
पर उसी मैप में एक लोकेशन दिखा रही है येलो कलर की, जो कि I think इनका पॉइंट है जहाँ पर ये ले, इनको ले जाकर मारना है।
Motherfucker.
मैंने
Like brother. They'll fuck you up so
उसी पॉइंट पर ले जाने के लिए मैं निकल चुका हूँ, बट वो लोकेशन मुझे समझ नहीं आ रही है कि कहाँ पर है यार। मैं राइट जाऊँ लेफ्ट जाऊँ, लोकेशन बिल्कुल बीच में दिखा रही है, पानी में से तो नहीं लेके जा सकता ना यार। So what should I do? I think I should check the map. Map check करूँ क्या? मैप चेक कर लेना चाहिए, because ये लोकेशन मेरे को समझ में आ नहीं रही है। और यही वो दोनों गाड़ियाँ हैं भाई सिक्योरिटी वाली, वो अभी भी मेरे पीछे ही पड़ी हुई हैं। तो मुझे कैसे भी करके अब यहाँ से निकलना पड़ेगा यार, और एक बार मैप में चेक कर लेते हैं, because ये नहीं समझ में आएगा ऐसे यार। I think we should check the map. हाँ तो मैप में चेक करेंगे मुझे पता चलता है कि भाई जहाँ पर मैं हूँ ना, बिल्कुल इसी के लेफ्ट में मेरे को जाना है। और यहाँ पर एक फ्लाईओवर टाइप का बना हुआ है पानी के ऊपर, जो लास्ट पुल होता है, वहाँ पे ले जाके मुझे इनको मारना है, वहाँ पे ले जाके मारना है या फिर वहाँ से कुदाना है, वो हम फिगर आउट करेंगे। बट अभी अभी मेरे को मैड डॉग ने बताया that where you are taking me, भाई मेरे को तैरना नहीं आता है। और यहाँ उस बेवकूफ़ ने खुद ही बता दिया कि उसको मारना कैसे है। उस बंदे को तैरना आता नहीं है, उस बंदी को तैरना आता है कि नहीं उसकी हमें फ़िक्र है नहीं, मुझे तैरना आता है, मुझे इतना पता है। भाई ये रहा वो लास्ट फ्लाईओवर, यहाँ से लेट्स इंक्रीज द स्पीड, जितनी हो सकती है उतनी स्पीड कर देते हैं और भाई डन, कूद जाओ। मैंने बिल्कुल सही मोमेंट पे गेट खोल दिया था, लेकिन स्टिल मैं लास्ट मोमेंट पे नीचे गिर गया हूँ और वो गाड़ी भी चली गई है पानी में और मिशन हो गया है कंप्लीट। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को कर देना सब्सक्राइब, वीडियो को कर देना लाइक, कमेंट करके बताना कि भाई क्यों पसंद आई और क्या करना चाहिए नेक्स्ट टाइम। अगर पसंद नहीं आई है कमेंट करके ज़रूर बोलना कि भाई ये चीज़ मेरे को पसंद नहीं थी, अगली बार से नहीं करोगे तो ही वीडियो देखूंगा। And trust me I will not do the same. So मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care of your family and तब तक घर वालों का रखो ध्यान और सबको राम राम, बाय बाय।